हेलो दोस्तों, राधे राधे। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ गणेश चतुर्थी के बारे में। गणेश चतुर्थी की पूजा कैसे की जानी चाहिए, गणेश चतुर्थी का क्या महत्व है। गणेश चतुर्थी हर महीने आता है, महीने में दो बार आता है, एक शुक्ल पक्ष में और एक कृष्ण पक्ष में। इस तरह से एक महीने में दो बार गणेश चतुर्थी पड़ती है। इस बार का गणेश चतुर्थी विशेष महत्व रखता है क्योंकि यह वैशाख शुक्ल पक्ष में है। गणेश चतुर्थी 23 अप्रैल 2023 को है। यानी इस दिन क्या करें, सबसे पहले तो जब गणेश जी की पूजा सर्वप्रथम सारे देवताओं में सर्वप्रथम गणेश जी की पूजा को माना गया है, ऐसा स्वयं भगवान शंकर ने गणेश जी को आशीर्वाद भी दिया है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि गणेश चतुर्थी में गणेश भगवान की पूजा कैसे करनी चाहिए। उसके पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, मेरे चैन-, मेरे वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, जो नए हों वो भी लाइक कर दें। हाँ, जैसा कि मैं बता रही थी, आज गणेश चतुर्थी है, उसमें क्या करें। गणेश चतुर्थी के दिन गणेश जी की पूजा का विधान बताने जा रही हूँ। गणेश जी की जब आप पूजा करेंगे तो अपने आप ही गणेश जी के साथ में रिद्धि और सिद्धि आती हैं। और जो गणेश जी की पूजा करते हैं, चाहे शुक्ल पक्ष में चाहे कृष्ण पक्ष में, उनके सारे विघ्न, जो भी कार्य हैं उनमें कोई विघ्न आ रहा हो वो विघ्न दूर हो जाते हैं। जो भी कार्य होने में असफल होता है उसको सफलता प्राप्त होने लगती है। और इसीलिए देखिए, आपने भी महसूस किया होगा कि महाराष्ट्र में बॉ-, बॉम्बे के साइड में 10 दिन का ganesh utsav मनाया ही जाता है, एक विशेष समारोह की तरह मनाया जाता है। गणेश जी की पूजा आज के दिन कैसे करें? सर्वप्रथम गणेश जी की मूर्ति रखें, मूर्ति हो, फोटो हो, जो भी हो, जो भी आपके पूजा स्थान पर रखे हों उसी जगह पर आप पूजा करें। जिनने सुबह पूजा कर ली हो तो कोई बात नहीं, जो शाम को पूजा करते हो, वैसे गणेश जी की पूजा शाम को ही की जाती है ज़्यादातर। बहुत लोग गणेश चतुर्थी को व्रत करते हैं, तो गणेश जी की पूजा शाम को कैसे करें? एक कटोरी में गेहूं ले लें, गेहूं रखें गणेश जी के सामने, एक कटोरी में दही रखें, उसमें शक्कर डाल दें, गणेश जी की को गणेश जी के ऊपर फूल चढ़ाएं, माला चढ़ाएं, धूपबत्ती जलाएं, दिया जलाएं और आप पूजा आप शुरू करें। यदि आपके पास में गणेश जी का 1000 नाम के कोई किताब हो तो आप उसको पढ़ना शुरू करें, और यदि वो किताब ना हो तो आप ओम गण गणपते नमः, ओम गण गणपते नमः इस मंत्र को पढ़ना शुरू करें।
एक साथ में दूसरी कटोरी रखें और जो आपने एक कटोरी भर के गेहूं रखे हैं उसमें से से ओम गण गणपति नमः पढ़ा और एक दाना गेहूं का दूसरी खाली कटोरी में रखते गए। इस तरह से कर करके एक हजार बार आपने ओम गण गणपति नमः को किया और करने के बाद में फिर आप गणेश जी को दुर्वा भी चढ़ाएं। गणेश जी को दुर्वा पसंद है, गणेश जी को दही बहुत पसंद है, गणेश जी को दुर्वा चढ़ाएं। फल में केला का भोग जरूर लगाएं। इस तरह से पूजन करें, फिर वो आरती करें। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ कि जो एक कटोरी गेहूं जिसको आपने पूजा करके तैयार किया है, इसका क्या करना है। जब आपके यहाँ आरती हो जाए तब वो जो दही की कटोरी है उसको प्रसाद स्वरूप सभी को एक दूसरे को दे दें। उसके बाद में वो जो गेहूं है उस गेहूं को चार पांच जगहों पर आपको थोड़ा-थोड़ा रखना है। कैसे रखना है? थोड़े से गेहूं वहां रख दें जहां पर आप अन्न रखते हैं, जिससे कि साल भर तक आपके घर में अन्न की कमी नहीं होगी, आपके भंडार भरे रहेंगे। थोड़े से गेहूं उसमें से जहां पर आपका बिजनेस होता हो, उस बिजनेस में जो गल्ला होता है जहां आप रुपए पैसे रखते हैं उसमें रख दें, जिससे कि बरकत हो धन आने में। जो बच्चे पढ़ते हैं, कंपटीशन दे रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं, नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, उनके कुछ थोड़े दाने उनके पॉकेट में डाल दें, जिससे कि उन्हें अपने कैरियर में सफलता मिले। थोड़े से दाने गेहूं के उनके पास रख दें जो बच्चे पढ़ाई कर रहे हों, उनके टेबल के टेबल के कोने में रख दें। इस तरह से गेहूं को चार पांच जगहों पे रख दें। जो भी कार्य में आपकी बाधाएं आ रही होंगी, सारी जगह पर आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएंगी। बहुत छोटा सा उपाय है, इस उपाय को करके देखें, आपको स्वयं लगेगा कि कितना चमत्कारी उपाय है और इस उपाय को करने से आपको कितना फायदा हुआ है। यह वीडियो कैसा लगा आप मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाल दें। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ में। धन्यवाद।